जय हिंद, नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। अधिकारियों JCO, एनसीओ एंड ओआर को एक समान मिलिट्री सर्विस पे मिले पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ। इसको लेकर दिल्ली हाई कोर्ट में आज 20 दिसंबर 2023 को एक बार फिर से सुनवाई होने जा रही है। पिछली सुनवाई 21 नवंबर 2023 को हुई थी। उस सुनवाई के दौरान 12 बजे जब सुनवाई शुरू हुई तो जज साहब ने कहा कि इक्वल मिलिट्री सर्विस पे के केस में लंबी सुनवाई करनी पड़ेगी, इसलिए 21 नवंबर 2023 को साढ़े तीन बजे जब Equal MSP के केस में सुनवाई हुई तो जज साहब ने कहा कि सरकारी वकील, भारत सरकार की ओर से जो वकील है वो इस केस में ये बताएं कि मिलिट्री सर्विस पे एमएनएस को JCO एंड ओआर से ज़्यादा क्यों दिया गया, इसके पीछे वो कौन से कारण थे, कौन से फैक्ट्स थे और वो कौन से सबूत है जिसके तहत पर एमएनएस जो कि ना फील्ड में जाती है, ना फील्ड में ड्यूटी करती है, ना ही वो फायरिंग करती है, ना ही वो बीपीटी पीपीटी करती है और ना ही ऐसी कोई कॉम्बैट ड्यूटी करती है जिससे कि उसको रिस्क हो, तो इस केस में एमएनएस को JCO एंड ओआर से ज़्यादा मिलिट्री सर्विस पे देना समझ में नहीं आता है। इसलिए सरकार को अगली सुनवाई यानी 20 दिसंबर 2023 को, जो कि आज है, ये सबूत पेश करने होंगे कि एमएनएस को किस आधार पर JCO एंड ओआर से ज़्यादा मिलिट्री सर्विस पे दी गई। तो आज सरकार अपना पक्ष रखने वाली है और आज सुनवाई का जो समय है वो फिर से साढ़े तीन बजे है। पिछली कई सुनवाइयाँ, लगभग आठ सुनवाइयाँ इस साढ़े तीन बजे के समय के चक्कर में बार-बार उसके ऊपर तारीख पर तारीख मिल चुकी है। और आज देखने वाली बात ये होगी कि क्या इसके ऊपर सरकार की ओर से जो पक्ष रखा जाता है उसके ऊपर हाई कोर्ट कोई संज्ञान लेता है या फिर एक और तारीख मिलेगी जो कि साढ़े तीन बजे के लिए एक महीने के बाद की। तो इसके बारे में आपका क्या कहना है? तो आज इस सुनवाई के दौरान साढ़े तीन बजे जैसे ही ये सुनवाई शुरू होगी और उसके ऊपर हाई कोर्ट से जो भी अपडेट आएगी उससे आप सबको रूबरू करवाया जाएगा। आप बने रहिए चैनल के साथ। मिलेंगे 20 दिसंबर 2023 को यानी आज साढ़े तीन बजे Equal MSP की लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.